Welcome guys, let's discuss bathtub curve. MCQs भी इसमें कवर हो जाएंगे, राइट, अगर आपका MCQ एग्जाम है तो स्टार्ट करते हैं। इसमें यार बेसिकली ना तीन आपके सेक्शंस होते हैं, एक होता है डिक्रीजिंग फेलियर रेट, एक होता है कांस्टेंट फेलियर रेट, एक होता है इंक्रीजिंग फेलियर रेट। अगर गाइस हम बात करते हैं कि हम ये कर्व पढ़ क्यों रहे हैं, ये कर्व बेसिकली हमारा बता क्या रहा है, इट इज शोइंग कि हमारा कितने दिनों बाद अगर कोई प्रोडक्ट गिवन है तो फेल हो जाएगा, राइट। अगर हम थोड़ी सी इसकी डेफिनेशन टाइप की कहें तो क्या कह सकते हैं, bathtub curve is a type of model आप कह सकते हो which demonstrate the failure rates of technologies and products, right, ये आप बता सकते हो। नाउ देखो इसमें हमारे तीन सेक्शन थे, वो मैंने आपको बता दिया है, मैंने लिखा हुआ भी है कि ये तीन पार्ट्स इसके होते हैं। बेसिकली डिक्रीजिंग फेलियर रेट जो कि हमारा ये है, या फिर आप इसको बोल सकते हो अर्लियर अर्ली फेलियर्स जिसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब शुरुआत में हमने एक प्रोडक्ट खरीदा, कुछ भी हो सकता है, सपोज फॉर एग्जाम्पल कोई इलेक्ट्रॉनिक हमारा सामान है, सपोज सीपीयू हमने खरीदा या फिर यूपीएस की बात करते हैं, तो इनिशियली हमने लिया तो यार ठीक है, उसकी थोड़ी सी प्रोबेबिलिटी होगी कि वो खराब निकल सकता है, कि जैसे उसका मैन्युफैक्चरिंग में कोई डिफेक्ट हो गया, ठीक है, हमको प्रोडक्ट आया और उसमें कुछ इन, मतलब इनबिल्ट ही प्रॉब्लम निकली, वैसे बहुत कम चांस होता है, ठीक है। फिर इनिशियली जैसे हम उसको यूज़ करते हैं हमारा जो है फेलियर रेट कम होता जाता है, राइट। तो इनिशियली हमारा थोड़ा सा हाई होता है, इसको हम बोलते हैं अर्ली फेलियर बोल सकते हैं, फिर अर्ली इन्फेंट मोर्टेलिटी फेलियर बोल सकते हैं, राइट। अब सेकंड बात अगर हम करते हैं गाइस, वो हमारा कांस्टेंट रैंडम फेलियर्स होता है। ना होगा जैसे सपोज हम यूपीएस को यूज़ कर रहे हैं, आफ्टर एक साल की उसकी वारंटी, हमने एक साल तक उसको यूज़ कर लिया, ठीक है, उस, उस एक साल के दौरान हम उसको सिंपली यूज़ कर रहे हैं तो बहुत कम चांसेस है यार कि वो हमारा जो है ना फेल होएगा। तो सिंपली वो हमारा कांस्टेंट चांस रहते हैं, बहुत कम चांस रहता है कि कुछ उसमें गड़बड़ आ गई तो ख़राब हो जाएगा। और अगर हमारा जैसे सपोज एक साल की वारंटी है, हम उसको दो साल के बाद भी उसको यूज़ करे ही जा रहे हैं, तो क्या होगा, देखो इनिशियली हमने प्रोडक्ट खरीदा है तो कोई हमारे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा चलता रहेगा चलता रहेगा। बट सपोज सपोज हमारी वारंटी सपोज यहाँ तक की थी एक दो साल की, तो दो साल खत्म हो गए, उसके बाद भी गाइज अगर हम उसको चलाए जा रहे हैं यार तीन साल हो गए चार साल हो गए, तो उसकी जो प्रोबेबिलिटी है फेलियर होने की वो बढ़ जाएगी, राइट। तो कहीं ना कहीं जाके तो प्रोडक्ट हमारा फेल करेगा ही ना, दैट्स वाई उसमें प्रॉब्लम आएगी। तो ये हमारा जैसे हमारा थर्ड फेज में आता है, यहाँ पे हमारे वेयर आउट फेलियर्स हम इसको बोल सकते हैं गाइज, या फिर हम कह सकते हैं कि इंक्रीजिंग फेलियर रेट हमारे यहाँ पर हो गया, ठीक है। तो ये आपका बेसिक था यार bath tub curve क्या होती है बेसिकली यार, इसका नाम bath tub curve क्यों रखा है यार, अब गाइस जैसे हमारा नॉर्मल बाथ टब होता है ना, तो उसमें भी हमारा इसी टाइप की शेप होती है ना। अब मैं लिखा हुआ है आपके लिए, the name is derived from the cross sectional shape of a bathtub, ठीक है। ये हमारा बाथ टब की तरह ही हो गया ना, सिंपली यहाँ से तो हमारा ये हो गया फ्लैट बॉटम टाइप का, और ये हमारी सिंपली साइड से स्टीप साइड्स हो गई, राइट। तो ये हमारा bath tub curve, इसका नाम इसीलिए पड़ा है। अब थोड़ा सा मैंने यार ये लिख के रखा है कि अर्ली फेलियर्स कब हो सकते हैं आपके स्टार्टिंग में जब आप प्रोडक्ट को खरीद रहे हो, वो किस लिए हो सकते हैं, डिजाइन से हो सकते हैं, डिजाइनिंग डिफेक्ट है, फिर मैन्युफैक्चरिंग में कोई दिक्कत है। और मिड लाइफ की अगर हम बात करते हैं, हम प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं तो उसका फेलियर रेट जो है कांस्टेंट रहने वाला है, ठीक है। और अगर हमारा जो आगे की बात करते हैं, वारंटी खत्म हो गई सपोज दो साल की थी और हम चार साल बाद भी उसी प्रोडक्ट को यूज़ करे जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसमें खराबी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। तो वेयर आउट हमारे फेलियर ज़्यादा हो सकते हैं, इंक्रीजिंग फेलियर रेट हमारे यहाँ पर होगा ही होगा। सो गाइज ये कर्व हमारी बताती क्या है, this curve shows that after how many days a product will fail, right. So that's it, ये था आपका शॉर्ट में यार bath tub curve. वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करो एंड सब्सक्राइब करो चैनल को, ऐसे ही छोटे छोटे और अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। या that's it, God bless you all.